और मेरी को भी ये हैं इमेiegen को perspectiva दी जो हर तरी कि haar नामस्कार साथियों सौगत है आपका एक नई वीडियो में आज है तो तारीख और आज सुक्रिवार का दीन है मीनामंच का प्रसिचण है तो हम चल रहे हैं मीना मंच के प्रसिछड में आप इस वीडियो को लाश तक देखिए और कुछ आपके जानकारी से सम्मंदित कुछ चीजें हैं जो उनको समझ ये ये देखिए आपको दिख रहा होगा ये साट कट रास्ता है अब चलते हैं वीडियो में लाश तक देखिए और फिर पताईए कि आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताईएगा बाइक हमारी रेडि है अब हम चल रहे हैं आगे अब आप लाश तक देखते रहे हैं और कुछ बातों को समझ ये यानि कम्याएं हर तरीके के लोग यहां पर बढ़े हैं हम दीन दीन धेख उसने के साथ रहेंगे और वालिका कुछा को बढ़ाने के लिए अपना पूरा सहीरों देले का स्याज करेंगे तो आप लोग अपने इडियाले में अर्मान मॉडूल और मीना मंच से परिजित हैं कि अचितैं क्या कोई मुंझे बताएगा वीना मंच क्या है मिना मंच क्या है यहां पर अब करता है तो आप महते को आपि क्या किंकिंग है आप कितना उसे जानते थे बहुत घ्याद्सक्या सई है गहां। कि प्रेनिंग ले छुकिये हैं, पावर एंजल के शशका सी हरण के लिए शुबंकर्टा को सशक किया जा रहा है, सबसे के दिली इतना है पावर एंजल हमारे विज्ञाले के कितनी है? ृृृृ ति और प्रेरख वाली का क्या होती है? तेरा पालिका क्या होती है तीन पावर एंगल तहां से आते हां तेरे पालिका जसी की पाले से जाने बिना जाने तेरी पूली में तकी करेश्टर ये पे लिए तो मतलग ये है कि चार पालिकाओ को आप लोगो देख रहा सेलेक्ट करके रखा है कुछ लोगों ने केवाद की फावर एंगल के अलावा एक प्रेयरक बालिकाओ को भी सेलेक्ट करिए दोरों चीजे सही है आप पहुत नहीं है कि आपकी जाने कोई चौका इंटर करें आपकी इनों क्लास से एक फावर एंगल मना जाए तो दोर बाते सही है की फावर एंगल के पहले केवाल एक फावर एंगल रोधी की पुरे विद्धाले में इस बात सब्सक्राइब आपकी जानना चाहते है कि आपको कितना बाता है मैं हुसा सिंग, असे सिंट टीचर, सिया सालम जंच और मेरी कुभी यह है कि मैं कोई वेक्टिव दी हो, हर तरह की गत्विदिया हो, सोजी बड़ी जैसी भी हो विद्धाले में, मैं भर पूर सामिल होती हूँ ऐसा नहीं कि कम जादा अन्मने मन से जैसा भी होता है मैं उसमें हर तरह से अपना 100% देती हूँ और मेरी कमी यह है कि वहीं गत्विदियों में सामिल होते होते कोई गलाची हो जाती है, बर्दास नहीं होती हूँ उससे बड़ लेती हूँ तरह की नहीं जिसी को फिक्र गई की यह जीने का अंदाज बयां क्या है होते थे जो मौसम पहले कभी शर्ली जर्मी और बर्शाँ या फिर हो वशंत पहार अगु किसी भी मौसम में इसके बाद फिर हम लोगों ने इस पर विचार भी मर्स किया डिसीजन लिया और यह तरीके रूरे भी क्या कर सकते हैं फिर हम लोगों ने एक ग्रूप एक्टिक्विटी के माध्यम से उनको प्रेरित करने का प्रयाश किया तो पहला हमारा यह है कि हमें समस्या क्या है सबसे विकर समस्या जो अभी है हमारी वह अनियवी उपस्तिती की है इसके लिए अधी का देश आया है डोर टू डोर जाने के लिए क्योंकि बच्चे रेगुलर करें